परों को खोल जमाना उड़ान देखता है, परों को खोल जमाना उड़ान देखता है, जमी पर बैठ के आसमान देखता है।
बीपीएससी का जो सिलेबस है आपका, बीपीएससी में टीजीटी पीजीटी में जो वैकेंसी आई है तो उनके लिए जो पीजीटी का सिलेबस है आपका, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए जो पीजीटी का सिलेबस है, हमारा जो सिलेबस है यहाँ पर, ये मैं पीजीटी का बताने जा रहा हूँ, पीजीटी का, पीजीटी का है ना, बीपीएससी वाला। तो इसमें क्या है, जो टॉपिक हैं, जो कोर टॉपिक हैं, मेन टॉपिक हैं, उनकी बात करेंगे हम कि कहाँ से क्या आएंगे। अंदर तो उनके सब टॉपिक बहुत सारे हैं, तो जैसे कि हम पहले टॉपिक पे पहुँचते हैं, जैसे कि हम पहले टॉपिक पे पहुँचते हैं, जरा देखें, जैसे कि सेट, मैंने सेट लिखा तो ये सेट थ्योरी भी यहाँ, यहाँ क्या है, ये सेट थ्योरी रहेगी, इसमें सेट थ्योरी भी रहेगी, मतलब रिलेशन जो सेट थ्योरी में जितने भी टाइप के सेट्स होते हैं उनकी हम बात करेंगे, है ना। तो ये सेट थ्योरी पूरा कंप्लीट सिलेबस होगा, तो यहाँ से एक दो से तीन क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको। उसके बाद रिलेशन एंड फंक्शन, रिलेशन, अगर रिलेशन की बात करेंगे सेट के साथ, क्योंकि सेट एक सीक्वेंस में रखा मैंने कि रिले सेट के जब तक सेट नहीं पढ़ेंगे तो रिलेशन में बात नहीं कर सकते हम, तो रिलेशन रहेगा, फिर उसके रिलेशन के बाद फंक्शन रहेगा, तो सेट रिलेशन फंक्शन हो गया। मेजरमेंट ऑफ एंगल, एंगल ये ट्रिग्नोमेट्रिक का क्वेश्चन आ जाएगा हमारा, जो नाइन्थ टेंथ की ट्रिग्नोमेट्री होती है, मेजरमेंट ऑफ एंगल, एंगल का मेजरमेंट करना, ठीक है। फिर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की बात करेंगे, जैसे साइन है, कोस है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में बात करेंगे साइन एक्स या साइन थीटा, फिर क्या है कोस थीटा, इनकी बात करेंगे, है ना, और टेन थीटा, है ना, उसके बाद कोसेक थीटा, है ना, कोट थीटा, इनके रेसिप्रोकल, ये आपके जो है इसमें ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की बात करने लगेंगे इसमें हम। फिर क्या trigonometric ratio and compound angles की बात करेंगे, ये ट्रिग्नोमेट्रिक, ये जो पोर्शन है ट्रिग्नोमेट्रिक का पोर्शन है हमारा। उसके बाद आगे बात करेंगे, जो आगे सिलेबस की बात करते हैं हम यहाँ, ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन, यहाँ पर जैसे जनरल इक्वेशन होती है, जैसे जैसे साइन अल्फा का मान निकालते हैं, साइन अल्फा का जनरल इक्वल इक्वल जीरो के इक्वल क्या है, वो दुनिया भर की इक्वेशन निकालते हैं, तो ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन निकलेंगी यहाँ से हमारी, ठीक है। तो यहाँ जो ट्रिग्नोमेट्रिक से आपके मान लो पांच से सात क्वेश्चन मिल सकते हैं पूरे के पूरे ट्रिग्नोमेट्रिक से। हाँ, जो सबसे जैसे इंपॉर्टेंट की बात करूं तो ये इंपॉर्टेंट पोर्शन रहेगा इसमें, कॉम्प्लेक्स नंबर। आप देखेंगे कॉम्प्लेक्स नंबर में बहुत सारी थ्योरी है कि कॉम्प्लेक्स डिमावर थ्योरम भी इसी में पढ़ा देंगे, कॉम्प्लेक्स नंबर में ही डिमावर थ्योरम पढ़ा देंगे, और अगर कॉम्प्लेक्स नंबर में ही एनथ रूट्स ऑफ यूनिटी पढ़ाया जाएगा, क्योंकि डिमावर थ्योरम के बाद एनथ रूट्स ऑफ यूनिटी होगा। तो यहाँ से देखेंगे हम, यहाँ से देखेंगे तो आठ से दस क्वेश्चन मिल जाएंगे आपसे यहाँ से। अगर कॉम्प्लेक्स नंबर को अगर एनथ रूट्स ऑफ यूनिटी और डिमावर थ्योरम इसी में रख दिया जाए तो आपके आठ से दस प्रॉब्लम यहाँ से मिल जाएंगे आपको। उसके बाद क्वाड्रेटिक इक्वेशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में असलियत में बेसिकली तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन पे ही क्वेश्चन होते हैं ज्यादा, लेकिन इसको आप थ्योरी ऑफ इक्वेशन भी बोल सकते हैं। इन दोनों पोर्शन को क्वाड्रेटिक इक्वेशन, क्वाड्रेटिक मतलब जिसकी डिग्री, जिस पोलिनोमियल का डिग्री क्या होता है, हायर डिग्री कोफिशिएंट का जो पावर होता है, है ना, वो टू हो, है ना। जैसे क्या है, मान लिया ए एक्स, ये जनरल फॉर्म होती है x square plus b x plus c, है ना, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन कहलाएगा। इक्वेशन कहूंगा तो जीरो लगाना पड़ेगा, क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल कहेंगे तो पी एक्स लगाना पड़ेगा। यहाँ पर कोई पोलिनोमियल ले लिया जो दो डिग्री का, मतलब एक्स में जो हाईएस्ट पावर है वो टू है आपका, ठीक है। उसके बाद लीनियर की बात करेंगे तो लीनियर जनरली क्या होती है, a x plus b format की होती है, जिसमें अगर लीनियर की बात करोगे ए और बी आपके आर से आएंगे, बट यहाँ पर a not equal to zero होगा। अगर ए को जीरो रख दिया जाए, क्योंकि आर में तो जीरो भी होता है, तो यहाँ पर बी कांस्टेंट आपका फंक्शन बन जाएगा। तो यहाँ से भी अच्छी खासी प्रॉब्लम मिलेंगी आपको, आपको आठ से दस प्रॉब्लम यहाँ भी मिल सकती है, आठ से दस प्रॉब्लम। उसके बाद परमुटेशन कॉम्बिनेशन से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नहीं, मुश्किल से दो से तीन प्रॉब्लम मिलेंगी, लेकिन इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं छोड़ नहीं सकते। उसके बाद बाइनोमियल को जो थ्योरम है, बाइनोमियल कोफिशिएंट है, वहां से भी प्रॉब्लम मिलेगा, इस पर बेस्ड रहेंगे चीजें, ठीक है। आगे कॉन्सेप्ट देखते हैं क्या है हमारा। आगे हम बात करते हैं सीरीज पर। सीरीज क्या, सीक्वेंस एंड सीरीज, इसमें सीक्वेंस भी लिख सकते हैं हम, sequence and series. Sequence and series में अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन और हार्मोनिक प्रोग्रेशन। और एक एंड और मैं लिख दे रहा हूं यहाँ, एक एंड बना के और चीजें लिख दे रहा हूं, एंड एंड एजीपी, है ना। एजीपी मतलब अर्थमेटिक ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, यानी एपी और जीपी का कॉम्बिनेशन, यानी मिक्स्ड सीरीज होगी, वो भी इंपॉर्टेंट है। मैट्रिक्स और डिटरमिनेंट से क्वेश्चन मिल जाएंगे, यहां से भी आप देखोगे सात से आठ क्वेश्चन मिलेंगे। यहां से मैट्रिक्स और डिटरमिनेंट से ज्यादा क्वेश्चन मिलेंगे, यहां से चार से पांच क्वेश्चन मिलेंगे, चार से पांच क्वेश्चन मिलेंगे आपको, ठीक है। उसके बाद बाइनोमियल एक्सपेंशन और लॉगरिथमिक सीरीज, मतलब एक्सपोनेंशियल जो ई की पावर, जनरली ई की पावर एक्स कहते हैं हम, और लॉग एक्स जो लॉग एक्स, इस वाली सीरीज से भी आपको क्वेश्चन मिलने की। उसके बाद आती है, अब कैलकुलस में पहुंचते हैं हम। कैलकुलस में यहाँ से कैलकुलस में क्या है, लिमिट का पोर्शन है आपका, उसके बाद कंटिन्यूटी का पोर्शन है, उसके बाद डिफरेंशिएबिलिटी है, और लिमिट, कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी के बाद इंटीग्रल कैलकुलस है। उसके बाद जो ये पोर्शन है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, जब तक आप लिमिट, कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी नहीं पढ़ोगे तो आपको एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव नहीं समझ में आएगा। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में क्या क्या इंपॉर्टेंट है, जैसे मैक्सिमा की बात करेंगे, मैक्सिमा मिनिमा की, उसके बाद टेंजेंट नॉर्मल की बात करेंगे, टेंजेंट नॉर्मल की बात कर देंगे, ठीक है, इस टाइप का। और और भी वही increasing, monotonic increasing, monotonic decreasing, है ना, बहुत सारे कन्वेक्स, कॉनकेव, ये सब इसी में आता है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में आपके, है ना। तो ये कई सारे यहां से अगर एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव से देखोगे ना आप, यहां से देखोगे, यहां से छह से सात क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको यहां से, लेकिन ये आएंगे तभी आपको, आपको लिमिट आनी चाहिए, कंटिन्यूटी आनी चाहिए, आपको डिफरेंशिएबिलिटी आनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, है ना, जिसे हम नाइन्थ क्लास में पढ़ते हैं, ये नाइन्थ क्लास का पोर्शन, नाइन्थ और टेंथ का हो गया कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। उसके बाद ये स्ट्रेट लाइन है, ये इलेवेंथ का पोर्शन है, स्ट्रेट लाइन, सर्कल, है ना। उसके बाद आगे पहुंचते हैं, ये सब इंपॉर्टेंट है। उसके बाद कोनिक सेक्शन, कोनिक सेक्शन में जैसे पैराबोला होता है, है ना, इलिप्स होता है, उसके बाद हाइपरबोला। आप पैराबोला देखे होंगे, इस इस फॉर्मेट का होता है, पैराबोला ये हो गया, पैराबोला ये हो गया, है ना, इस टाइप का। इलिप्स क्या होता है, ये फॉर्मेट होते हैं इलिप्स के। हाइपरबोला क्या होता है, कुछ ऐसा सा होता है, ये पोर्शन है हमारे, ठीक है। तो ये यहाँ से ये ये तो पूरे सेक्शन को कोनिक सेक्शन बोलते हैं, कोनिक सेक्शन बोलते हैं। उसके बाद थ्री डी, थ्री डी में स्ट्रेट लाइन, प्लेन, स्फीयर की बात करेंगे। और ये वेक्टर कैलकुलस, जो वेक्टर कैलकुलस में वेक्टर अलजेब्रा है, वेक्टर अलजेब्रा में असलियत में अगर देखेंगे, जो हम बात करते हैं वेक्टर अलजेब्रा में, अगर अलजेब्रा की बात करते हैं तो एडिशन और यहाँ तक multiplication, division, dot product, cross product दी जाती है, है ना। लेकिन इसमें अगर कैलकुलस और ऐड कर दे, इसमें अगर कैलकुलस कैलकुलस और ऐड कर दे तो यहाँ पर यहाँ पर क्या क्या आ जाते हैं, कर्ल आ जाता है, कर्ल ऑफ ए, है ना, या फिर डाइवर्जेंस, डाइवर्जेंस ऑफ ए आ जाता है, है ना, इस टाइप की बातें, है ना। और या फिर ग्रेडियंट की बात करने लगता है, ग्रेडियंट की बात करने लगता है, ठीक है, इस टाइप की क्वांटिटी आने लगती है। और इसमें डायरेक्शनल डेरिवेटिव एक और पोर्शन होता है। अगर कैलकुलस हुआ, जैसे इसका कोई वेल डिफाइंड सिलेबस नहीं है, लेकिन इसी सिलेबस से आएगा सब कुछ आपका बीपीएससी। और एक आपका पोर्शन बनता है प्रोबेबिलिटी का, ये आपके कोर सिलेबस है टीजीटी पीजीटी का, यहाँ से ही पूरा आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर यहीं से मिलेगा। मतलब आप देखोगे तो क्वेश्चन, अभी मैंने ये टॉपिक बताए कम नहीं है, देखिए अगर काउंट किए जाएं चार टॉपिक हैं, चार में भी इसमें अगर सब केस बनाओगे तो बहुत सारे हैं, चार इधर हैं, और मान लीजिए चार पाँच छः सात आठ नौ दस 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 ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, उसके बाद सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस और तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, सत्ताईस टॉपिक में लिखे लिखे हमने, सत्ताईस में कुछ सब केसेस थे। अगर देखा जाए तो ये इलेवेंथ और ट्वेल्थ है पूरा, ठीक है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ पूरा है। जैसे लीनियर अलजेब्रा आएगी तो ग्रेजुएशन की आएगी, ठीक है, है ना, वो पढ़ाते समय बताई दी जाएगी, लेकिन फिलहाल जो आपका कोर पोर्शन है वो यही है, ठीक है। चलिए आपको सिलेबस बताया, आप देखिएगा इसको अच्छे से, इसको रेडी कीजिएगा। तो यहाँ से देखोगे तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ, मैं 99% कह सकता हूँ, यहाँ से ये मान के चलिए 90% क्वेश्चन पेपर आपको यहीं से मिलेगा, 90%। 10% जो जाएगा वो नाइन्थ का जाएगा, जो 10% हमारा माइनस हुआ यहाँ, जो आपका 100 में से 100 में 100 इक्वल टू माइनस टेन परसेंट जो निकला है वो वो पोर्शन निकला है नाइन्थ का कुछ क्वेश्चन समझ लो, या ग्रेजुएशन के जिसमें ग्रुप थ्योरी का क्वेश्चन डाल सकता है, या लीनियर अलजेब्रा का क्वेश्चन डाल सकता है, या कर्वेचर का क्वेश्चन डाल सकता है, ठीक है। चलिए ये आपका पूरा सिलेबस था, लेकिन 90% क्वेश्चन यहीं से आएगा आपका बीपीएससी का, ठीक है। चलिए, लेकिन ये पीजीटी का, मैं फिर बोल रहा हूं, ये जो आपका सिलेबस है किसका है, ये पीजीटी का सिलेबस है, अंडरलाइन कर लेना, ये टीजीटी का नहीं है, ये पीजीटी का सिलेबस है। चलिए, थैंक यू सो मच.